Hello everyone, welcome to my channel codestorywithMIK. तो आज अपने Dynamic Programming के Playlist का वीडियो नंबर 92 करने जा रहे हैं, ठीक है। और मैं एक बार रिमाइंड करा देता हूँ, जिन लोगों ने मेरा DP concepts and questions का Playlist नहीं देखा है वो ज़रूर से देखना टाइम निकाल कर, क्योंकि मैंने यहाँ पर बेसिक से एकदम सिखाया है DP concept को, ठीक है। यहाँ पर मैंने रिकर्शन, मेमोराइजेशन और बॉटम अप दोनों को कवर किया है और चीज़ों को समझाया है, और अभी वो इन प्रोग्रेस है वो Playlist, तो आप उसको देख सकते हो, बहुत चीज़ें आपको DP में समझ में आएंगी, ठीक है। तो Leetcode नंबर 2370 मीडियम मार्क्ड है, but it is actually a very simple LIS variant. अब आप सोचते हो कि ये LIS variant क्या है। अगर आपने मेरा DP concepts and questions का Playlist देखा होगा तो आपको ऑलरेडी पता होगा। LIS is nothing but longest increasing subsequence, उसी का वेरिएंट है ये भी। और ऑलरेडी मैंने LIS के बहुत सारे वेरिएंट्स करवाए हैं अपने इस वाले Playlist में, जिन लोगों ने उसको देखा है उनके लिए ये वाला क्वेश्चन बहुत ही आसान होने वाला है, ठीक है। तो देखते हैं क्वेश्चन क्या है। Longest ideal subsequence. You are given a string S consisting of lower case letters, ठीक है, एंड एन इंटीजर के। एक एस दे रखा होगा और एक के दे रखा है। We call a string T, एक नया स्ट्रिंग है, होगा जो आइडियल कहलाएगा किसी पर्टिकुलर कंडीशन में। क्या कंडीशन होना चाहिए कि जो टी आप ले, ले रहे हो ना वो इस एस का सबसीक्वेंस होना चाहिए, ठीक है। और the absolute difference in the alphabet order of every two adjacent letters in T, मतलब टी में आप जो जो अल्फाबेट ले रहे हो ना उनमें हर दो एडजेसेंट लेटर का जो डिफरेंस है ना, एब्सोल्यूट डिफरेंस, वो लेस देन इक्वल टू के होना चाहिए, ठीक है। मान लेते हैं आपने टी में चुना ए और सी और एफ को चुना, ठीक है। तो ये देखो ये इसका सबसीक्वेंस है, या तो ए सी एफ और डी मान लो। ये देखो इसका सबसीक्वेंस दिख रहा है ना, इसमें है तो ए सी एफ डी भी है, तो ये मैंने मान लिया, मान के चलते मैंने टी ए बना लिया, ठीक है। अब इस पे ध्यान दो, दो कोई भी दो एडजेसेंट लेटर का डिफरेंस लो, जैसे सी माइनस ए है तो सी माइनस ए कितना होता है, हाँ दो होता है, के की वैल्यू यहाँ दो भी है, ठीक है। और देखते हैं यहाँ पर एफ है, एफ का एडजेसेंट लेटर कौन है, एफ माइनस सी, ये देखो दो के बराबर नहीं है, क्योंकि देखो सी होता है फिर डी आता है फिर ई आता है फिर एफ आता है, तो डिफरेंस दो थोड़ी है, दो से ज़्यादा है, है ना। तो एफ माइनस सी के, के से छोटा है, के के बराबर नहीं है, इसलिए देखो ये गलत हो गया ना। एब्सोल्यूट एडजेसेंट लेटर का जो डिफरेंस है, एब्सोल्यूट डिफरेंस, वो देखो लेस देन इक्वल टू के नहीं निकल, तो ये वाला आपने गलत टी ले लिया, ठीक है। आपको इसी तरह लॉन्गेस्ट आइडियल स्ट्रिंग आप क्या बना सकते हो वो आपको ले-, बताना है, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल आउट बोल रहा है कि उसका लेंथ चार है, जो लॉन्गेस्ट आइडियल सबसीक्वेंस होगा। देखते हैं वो ला-, चार लेंथ का कौन है, ठीक है। मान के चलते आपने ए ले लिया, सी ले लिया, बी ले लिया और डी ले लिया, ये आपने टी बना दिया। अब देखो ध्यान दो, ये इसका सबसीक्वेंस भी है और इस टी में कोई भी दो एडजेसेंट कैरेक्टर को ले लो और उनका डिफरेंस निकालोगे तो दो से ज़्यादा नहीं आएगा, के से ज़्यादा नहीं आएगा, है ना। ऐसे इन दोनों को ले लो, सी माइनस ए या ए माइनस सी, बात एक ही है, एब्सोल्यूट लेना है आपको, ये भी दो है।
सी माइनस बी ये भी less than equal to K है, है ना। बी माइनस सी या C minus B, B minus D भी देखो बी सी डी, है ना। तो डिफरेंस क्या है, बी माइनस डी का less than equal to K ही है। तो ये जो टी है ना आपका, ये वैलिड सब आइडियल सब सीक्वेंस है और ये सबसे लंबा है, इससे बड़ा आप ढूंढ ही नहीं पाओगे। आप यहाँ कोशिश करो, आप चार लेंथ से ज़्यादा बड़ा आइडियल सब सीक्वेंस नहीं ढूंढ पाओगे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया, ओके। अब ये वाला एग्जांपल देख लो, ए बी सी डी है, यहाँ पर K is equal to three दे रखा है कि एडजेसेंट कैरेक्टर्स के बीच का जो डिफरेंस होना चाहिए <clears throat> वो K is equal to three या तो उससे कम होना चाहिए। तो इसमें देखो ए बी सी डी पूरा ले सकते हो, पूरा का पूरा जो टी आप बनाओगे वो ए बी सी डी पूरा होगा। क्यों? क्योंकि कोई भी दो कैरेक्टर के बीच का, सॉरी दो एडजेसेंट कैरेक्टर के बीच का डिफरेंस देखो, A minus B, B minus C, C minus D, किसी का भी ले लो, always less than equal to K आएगा। के की वैल्यू यहाँ पर थ्री है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, ओके। तो देखो समझ में तो आ गया है, ठीक है। अब मैं क्यों मैं बोल रहा था कि आपको LIS variant पता होना चाहिए था, मैंने ऑलरेडी देखो LIS variant करा रखा है अपने DP concepts and questions के Playlist में। ये रहा मेरा ये वाला एक Playlist है DP concepts and questions, ठीक है। इस Playlist में मैंने डीपी को एकदम कोर से समझाया है। तो देखो यहाँ पर मैंने लॉन्गेस्ट इंक्रीजिंग सबसीक्वेंस भी सिखाया है using bottom up and recursion memoization also, और उसके सारे वेरिएंट्स बनाए हुए हैं। देखो ये LIS का वेरिएंट है, ये भी LIS का वेरिएंट है, ये भी LIS का वेरिएंट है, अलग-अलग वेरिएंट बनाए हैं, ठीक है। तो बस उसी पर ये बेस्ड है। अब देखते हैं कैसे बेस्ड है, मतलब वो दिमाग में भी आना चाहिए ना कि कैसे मैंने सोचा होगा कि अच्छा ये LIS का वेरिएंट है, मेरे मन में भी तो कुछ आया होगा, ठीक है। तो वो ही मैं आपको थॉट प्रोसेस बताऊंगा, मेरा जो intuition है, मेरा जो थॉट प्रोसेस है वो मैं आपको अभी समझाऊंगा। तो देखो ये वाला मेरा एग्जाम्पल दिया हुआ था ना, इस पर आने से पहले मैं आपको अगर LIS का एक बार दोबारा से रिविजिट करूं, याद करो LIS में होता क्या था, लॉन्गेस्ट इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस ढूंढते थे, मतलब इंक्रीजिंग मिलना चाहिए सब सीक्वेंस। तो हम लोग हर बार क्या करते थे, हम मान लेते थे कि स्टार्टिंग में तो ये खुद में ही ये लोग सारे लॉन्गेस्ट इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस है, अकेले हैं अभी ये लोग, है ना, सिंगल एलिमेंट है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर मान लेते मैं फोर के पास आया, मैं फोर को बोलता हूँ कि भाई तू पीछे जा और देख कौन से ऐसे एलिमेंट है जो तुझसे छोटे हैं, ताकि तुझसे मिलकर वो लोग लॉन्गेस्ट मतलब इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस बना सकें, ठीक है। तो मैं अभी आई यहाँ पर है, मैं पीछे जाता था, इससे पूछता था कि क्या तुम आईथ वाले एलिमेंट से छोटे हो, ऑब्वियस है वो छोटा नहीं है, ठीक है। तो दूसरे एलिमेंट के पास गए तो जे मिला, ये आउट ऑफ बाउंड हो गया, कोई बात नहीं, अब आई को आगे बढ़ा देंगे, ठीक है। फिर जे से यहाँ स्टार्ट करेंगे, जे देखेगा कि अच्छा मैं छोटा नहीं हूँ आईथ एलिमेंट से, तो इसको स्किप मारा, ये भी छोटा नहीं है आईथ एलिमेंट से, तो इंक्रीजिंग अभी बन ही नहीं पाएगा, ठीक है। तो आई को आगे बढ़ा दिया, अब जे यहाँ से स्टार्ट हुआ। अब देखो ये है छोटा है, इस आईथ एलिमेंट से। इसका मतलब क्या हुआ कि टू कॉमा थ्री एक सब सीक्वेंस बन सकता है। देखो इंक्रीजिंग है ये, राइट, ठीक है। तो मुझे एक बेटर आंसर मिला, इस थ्री पर एंड होने वाला, इस थ्री पर एंड होने वाला, याद रखना सबसे बड़ा LIS मुझे दो लेंथ का मिला है, और वो कौन है, टू कॉमा थ्री, है ना, ये रहा टू कॉमा थ्री। बट मैं और भी आंसर चेक करूँगा, जैसे ये जे यहाँ पर भी मैं ले गया, पहले जे यहाँ ले गया था ना, अब जे यहाँ ले गया, बट ये तो बड़ा है आईथ एलिमेंट से, इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस नहीं है, ये भी बड़ा है आईथ एलिमेंट से, इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस नहीं बनाएगा, ठीक है। अब आई यहाँ पर लाते हैं, ठीक है। अब देखो ध्यान देना, जे यहाँ पर आया, इसने देखा कि अच्छा थ्री तो छोटा है सिक्स से, मतलब इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस बन रहा है यहाँ पर। तो मैं याद है जे वाले से पूछता था कि भाई तुझ पर एंड होने वाला सबसे बड़ा सब सीक्वेंस क्या है, तो बोलेगा मुझ पर एंड होने वाला सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस है वो दो है, दो लेंथ का है। कौन है वो, टू कॉमा थ्री। तो सिक्स बोलेगा ठीक है मुझमें जोड़ लो उसको, तो ये क्या हो जाएगा टू कॉमा थ्री तो था ही जे पर एंड होने वाला, और ये सिक्स अभी ऐड हो गया। तो देखो सिक्स पर एंड होने वाला सबसे बड़ा LIS का लेंथ देखो तीन मिल गया मुझे। सिमिलरली जे यहाँ पर जाएगा, ठीक है, जे से पूछेगा कि भाई तुझ पर एंड होने वाला सबसे बड़ा सब सीक्वेंस क्या है, तो जे बोलेगा कि कोई नहीं है, मतलब मैं खुद अकेला टू हूँ, ठीक है। तो लेकिन हाँ टू इससे छोटा है, तो ऑब्वियसली एक इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस बन तो रहा है, क्या बन रहा है देखो तो टू कॉमा सिक्स बन रहा है ना, two comma six, but obviously मुझे बेटर आंसर मिल रखा है two comma three comma six, ठीक है। तो फिर जे यहाँ पर गया, ये भी देखो आईथ एलिमेंट से छोटा तो है, बट ये जो सब सीक्वेंस बनाएगा वो फोर कॉमा सिक्स का बनाएगा, जो कि छोटा है मेरे करंट एग्जिस्टिंग आंसर से, ठीक है। सिमिलरली जे यहाँ पर जाएगा, ये भी देखो आईथ एलिमेंट से छोटा है, बट ये भी फाइव कॉमा सिक्स सब सीक्वेंस बनाएगा, जो कि मेरे एग्जिस्टिंग आंसर से टू थ्री सिक्स से छोटा है, ठीक है। तो अब देखो ध्यान दो, हर इंडेक्स पर एंड होने वाला सबसे बड़ा सब सीक्वेंस मुझे मिल गया है। जैसे इंडेक्स नंबर जीरो है, ये वन है, टू है, थ्री है, फोर है, इंडेक्स नंबर जीरो पर एंड होने वाला सबसे बड़ा सब सीक्वेंस देखो तो क्या है, खुद अकेला फाइव है, सबसे बड़ा इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस। यहाँ पर देखो इंडेक्स नंबर वन पर सबसे बड़ा LIS क्या है, फोर खुद है, इस पर एंड होने वाला सबसे बड़ा LIS क्या है, खुद टू है, इस पर एंड होने वाला सबसे बड़ा LIS ये टू कॉमा थ्री है, इस पर एंड होने वाला सबसे बड़ा LIS सिक्स है। तो बेस्ट आंसर मेरा क्या है, two comma three comma six, इसका लेंथ क्या है थ्री, तो आंसर मेरा थ्री आएगा, ठीक है। अगर सिमिलरली मैं आपको बोलूँ कि इस एग्जाम्पल में भी आपको सिर्फ वही करना होता तो, तो आप क्या करते हैं, मान लेते हैं आप अभी यहाँ पर हो, आप ए से पूछते कि ए भाई तुम मुझसे छोटे हो क्या, तो ए बोलेगा हाँ मैं तुमसे छोटा हूँ, तो इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस तो बन ही रहा है। तो यहाँ पर ए कॉमा सी का लेंथ का, दो लेंथ का एक इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस मिल गया, ठीक है। फिर आई जब यहाँ पर आता तो जे मैं पहले सी से पूछता कि सी तुम छोटे हो क्या एफ से, सी बोलेगा हाँ मैं छोटा हूँ, तो सी बोलेगा मुझ पर एंड होने वाला एक LIS ऑलरेडी है ए सी, तो बस तुम एफ को जोड़ लेना, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा ए सी एफ बन जाएगा, ठीक है। तो देखो सिमिलरली यहाँ पर भी आप लॉन्गेस्ट इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस निकाल सकते हो, बट हमारा प्रॉब्लम क्या है, ये बोल रहा है कि आप जो कैरेक्टर ले रहे हो, जैसे मान लेते हैं अभी आपने आई ये था, अब जे यहाँ पर गए और आपने ए को इंक्लूड क्यों कर लिया, क्योंकि ए छोटा था हमारे आई से, तो इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस बन रहा था। बट यहाँ पर छोटा नहीं देखना है, यहाँ पर देखना है कि जो एडजेसेंट कैरेक्टर है ना, उन दोनों का एब्सोल्यूट डिफरेंस, जैसे यहाँ पर ए कैरेक्टर और सी कैरेक्टर था, वो less than equal to K होना चाहिए, तभी आप उनको इंक्लूड कर सकते हो। यही बोला ना। तो देखा जाए तो भाई एकदम LIS वाला ही क्वेश्चन है, बट यहाँ पर बस कंडीशन क्या है, ये कंडीशन है ये। और LIS वाले में क्या होता था कि बस इंक्रीजिंग होना चाहिए था, है ना। हम ये चेक करते थे कि नम्स ऑफ जे में, जे में जो एलिमेंट है वो less than nums of I है ना, तभी तो इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस बनेगा। यहाँ पर हम क्या चेक करेंगे कि नम्स ऑफ जे में जो कैरेक्टर है मतलब ए और नम्स ऑफ आई में जो कैरेक्टर है माइनस सी, इनका जो एब्सोल्यूट डिफरेंस है वो less than equal to K होना चाहिए, तब हम इंक्लूड कर सकते हैं। ठीक है, तो सेम दिमाग यहाँ पर लगाएंगे और क्या, अब देखो कितना ईजिली ये LIS वाले कोड से ही बन जाएगा। आई को मैंने यहाँ से स्टार्ट किया, ठीक है, मैं जे को स्टार्ट करूँगा आई से पहले से, यहाँ से मैं पूछूंगा कि भाई ए क्या तुम आईथ कैरेक्टर से, ये ए जो है आईथ कैरेक्टर से वो वाला रिलेशन फॉलो कर रहे हो क्या, A minus C less than equal to K, तो बोलेगा यस फॉलो कर रहा हूँ, less than equal to two तो है, है हम लोग। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है, ए पर एंड होने वाला सबसे बड़ा LIS का लेंथ क्या था, खुद अभी ये अकेला है ना, Longest Ideal Subsequence ए पर एंड होने वाला खुद अकेला ए है, उसका लेंथ वन होगा, है ना। मैंने यहाँ कहीं स्टोर कर रखा होगा एक डी पी अरे में कि भाई इस आई पे, मतलब इस इंडेक्स पर, इंडेक्स नंबर ज़ीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है। तो स्टार्टिंग में मैंने आपको बोला था ना कि हर इंडेक्स पे एंड होने वाला सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट आइडियल सब सीक्वेंस या लॉन्गेस्ट इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस खुद वो एलिमेंट होता है अकेला, तो लेंथ अभी तो सबके लिए वन ही होगा, ठीक है। बट अब जैसे ही मैं जे पर आया और मैंने देखा कि अच्छा जे में जो कैरेक्टर है और आई में जो कैरेक्टर है दोनों उस रिलेशन को फॉलो कर रहे हैं, ए, क्योंकि A minus C less than equal to two होता है, less than equal to K, K की वैल्यू टू है यहाँ पर, ठीक है। तो मतलब ये वैलिड है, ठीक है। तो वैलिड है तो मैं देखूंगा कि ए पर एंड होने वाला सबसे बड़ा LIS का लेंथ क्या है, लॉन्गेस्ट आइडियल सब सीक्वेंस का लेंथ वन है उसका, है ना। तो वो इसमें वन में एक और जुड़ गया ना, ये सी कैरेक्टर भी जुड़ गया। तो मैं यहाँ पर आपको लिख के दिखा भी देता हूँ कि क्या स्ट्रिंग बना रहे हैं हम लोग। ए कॉमा सी बन गया, ए सी बन गया यहाँ पर स्ट्रिंग हमारा। तो इसका आई, अब देखो आई पर एंड होने वाला सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट आइडियल सब सीक्वेंस का लेंथ अब चेंज हो चुका है, ए सी बन चुका है, है ना। तो मैंने यहाँ पर टू कर दिया, ठीक है। अब जे फर्दर और पीछे जगह देखेगा और बेटर आंसर मिल सकता है कि नहीं, पीछे तो और कोई है नहीं, तो अब आई को आगे बढ़ाएंगे, है ना। आई को आगे बढ़ाते हैं, फिर से जे यहाँ से स्टार्ट होगा, ठीक है। आपको अच्छे से याद होगा कि कोड भी क्या था। सिंपल कोड क्या होता था कि आई एक एक करके आगे बढ़ता था, less than N I plus plus. इसलिए मैं बोल रहा हूँ LIS का मेरा वेरिएंट ज़रूर से देख लेना, लॉन्गेस्ट इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस वाला ही कोड ही मैं चिपकाऊंगा यहाँ पर। और देखो जे क्या होता था, J is equal to आई माइनस वन से स्टार्ट करते थे और J greater than equal to zero J minus minus, है ना, ऐसे ही लिखते थे। और बस यहाँ पर ये चेक करते थे कि इफ़ नम्स ऑफ जो जे है अगर वो less than nums of I हुआ, मतलब इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस मिल रहा है, तो T of I is equal to, मतलब आई पर ख़त्म होने वाला, होने वाला एल आई एस का वैल्यू क्या हो जाएगा, ऑलरेडी टी आई की जो भी वैल्यू रही होगी, कॉमा जे पर ख़त्म होने वाला प्लस वन। प्लस वन क्यों किया, क्योंकि अभी आईथ कैरेक्टर इंक्लूड होगा। तो ये तो एल आई एस का कोड आपका है, ठीक है। और इस बार हमारा कंडीशन क्या हो जाएगा, इसको मैं इरेज कर देता हूँ। ये कंडीशन अब हमारा हट जाएगा, हमारा कंडीशन अब ये नहीं होगा, हमारा कंडीशन सिंपली अब ये होगा कि भाई इफ़ आई पे जो कैरेक्टर है, मतलब कैर एट आई पे जो कैरेक्टर है और कैर एट जे पे जो कैरेक्टर है, उन दोनों का absolute difference less than equal to अगर के हुआ, ठीक है, तब हमें सेम चीज़ लिखना है कि आई पर एंड होने वाला सबसे बड़ा longest ideal subsequence will be equal to maximum of T of I की ऑलरेडी जो भी वैल्यू रही होगी, जे पे खत्म होने वाला सबसे बड़ा आइडियल से, जैसे जे, जे यहाँ पर था ना लास्ट टाइम, तो मैंने इससे पूछा था ना कि तुम पर ख़त्म होने वाला सबसे बड़ा आइडियल सब सीक्वेंस कौन है, तो बोलेगा भाई मैं खुद अकेला हूँ अभी, ठीक है। तो उसका लेंथ कितना था, वन था, टी जे प्लस वन कर दिया। प्लस वन क्यों किया, क्योंकि अभी ये सी इंक्लूड हो जाएगा उसमें, है ना, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ए लिख देता हूँ इस, क्योंकि जीरो इंडेक्स पे सबसे ख़त्म होने वाला सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट आइडियल सब सीक्वेंस ए है, जी इस सी इस पर ख़त्म होने वाला सबसे बड़ा longest ideal sequence A C है, ठीक है। अब मैं अभी आई यहाँ पर आया था, है ना, और सी और एफ का डिफरेंस अगर मैं देखूँ, और जे यहाँ पर था ना, तो सी और एफ का डिफरेंस अगर देखूँ तो वो less than equal to K नहीं है, है ना, less than equal to K नहीं है, तो कोई बात नहीं, इस जे को मैं इंक्लूड एक्सक्लूड मार दूंगा, स्किप मार दूंगा। जे यहाँ पर आया, ठीक है, तो जे पे कौन सा करेक्टर है, ए है, और आई पे एफ है, इन दोनों का भी एब्सोल्यूट डिफरेंस देखो ये नहीं है less than equal to K, ठीक है। तो जे आउट ऑफ बाउंड हो गया, अब आई को आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। अब आई मेरा यहाँ पर आ गया इंडेक्स नंबर थ्री पर, ओके, इस कैरेक्टर की बात हो रही है अब, आई पर एंड होने वाला सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट आइडियल सब सीक्वेंस, तो फिर जे यहाँ से स्टार्ट होगा। क्या एफ और जी पर, ये एफ और जी वो रिलेशन फॉलो कर रहे हैं, F minus G less than equal to K, yes, है ना, दोनों के बीच का एब्सोल्यूट डिफरेंस वन है which is less than equal to K. तो जी बोलेगा ठीक है तो तुम मुझ पर जुड़ जाना, मतलब एफ कॉमा जी बना देना, ठीक है। तो, तो एफ पर एंड होने वाला अकेला खुद एफ ही था ना लॉन्गेस्ट आइडियल सब सीक्वेंस, देखो एफ इंडेक्स टू पर है ना, तो उसका लेंथ यहाँ पर वन दे रखा है, मतलब इस एफ पर, इस इंडेक्स नंबर टू पर एंड होने वाला सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट आइडियल सब सीक्वेंस का लेंथ अभी वन ही है, ठीक है। तो जी ने बोला ठीक है मुझ पर एक जुड़ जाओ, तो यहाँ पर वन प्लस वन कर दो, हमारा वैल्यू टू हो जाएगा।
ठीक है। <clears throat> अब जे यहाँ पर आया, अब ये इनसे पूछता है, तो ये तो सी है, सी और आईथ करेक्टर में क्या है, जी है, दोनों का absolute difference less than equal to K नहीं है, इसको इग्नोर मारो, ठीक है। फिर यहाँ पर आ गया जे हमारा, ये भी आई से मैं जो करेक्टर है ए और G, A minus G less than equal to K नहीं है, तो इसको भी इग्नोर मारो, ठीक है, ओके। तो अब आगे बढ़ेगा आई मेरा, मेरा आई यहाँ पर आ गया इंडेक्स नंबर फोर पर, ठीक है, ओके। अब देखो ध्यान दो, आ, मैं जे यहाँ से स्टार्ट करूँगा, क्या जेथ करेक्टर और आईथ करेक्टर के बीच का डिफरेंस के के या less than equal to K है? बिल्कुल नहीं। जे यहाँ पर आया, क्या जेथ करेक्टर और आईथ करेक्टर के बीच का difference less than equal to K है? नो, तो ये भी स्किप मार देते हैं। जे यहाँ पर आया, अब देखो ये सी है आई जेथ करेक्टर और ये बी है आईथ करेक्टर, दोनों का बीच का एब्सोल्यूट डिफरेंस क्या है, C minus B less than equal to K है ऑब्वियसली। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये बी भी इंक्लूड हो सकता है इनके इस पर एंड होने वाले सब सीक्वेंस पे, ठीक है। तो मैं पूछूँगा जे से, जेथ करेक्टर से कि भाई तुझ पर एंड होने वाला सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट आइडियल सब सीक्वेंस कौन सा है, तो बोलेगा ए, ए कॉमा सी है मुझ पर एंड होने वाला, और उसका लेंथ टू है। तो मैं बोलता हूँ ठीक है, तो आईथ करेक्टर को भी ऐड कर लेना अपने में। तो यहाँ पर क्या बना दे, ए सी तो था ही तेरा, उसमें बी को भी ऐड कर दे, तो बी का, तो अब इसका लेंथ कितना हो गया, जितना इस पर जे पर एंड होने वाला जो लेंथ था, क्या लेंथ था, टू था, उस पर वन जोड़ दिया मैंने, तो टू प्लस वन यहाँ पर थ्री हो गया, ठीक है, ओके। अब फिर जे यहाँ पर आएगा और ये ए और ये बी है, दोनों का absolute difference less than equal to K है, और ए पर एंड होने वाला लेंथ देखो वन है, उस पर प्लस वन कर देंगे तो क्या बन जाएगा सब सीक्वेंस, ए ये वाला और अभी बी। बट ये तो ऑब्वियस है ना, ये तो छोटा है क्योंकि ऑलरेडी मुझे बड़ा आंसर मिल चुका है, तो इसको मैं इग्नोर मार दूँगा, ठीक है। जे आउट ऑफ बाउंड हो गया और आई मेरा अब आगे बढ़ जाएगा, ठीक है, ओके। फिर से जे यहाँ से स्टार्ट होगा। अब मैं पूछूँगा इससे, बी और डी है ना, तो ऑब्वियस है बी माइनस डी जो है वो less than equal to K होता है, है ना। तो इसका मतलब ये वैलिड है लेटर, मैं इसको ऐड कर सकता हूँ डी को, ए, इस बी पर एंड होने वाला जो भी आइडियल सब सीक्वेंस है, तो इस बी पर एंड होने वाला देखो तो तीन लेंथ का आइडियल सब सीक्वेंस था, उसमें डी को जोड़ दोगे तो क्या बन जाएगा, ए सी बी तो था ही ऑलरेडी, उस पर अभी डी भी जुड़ गया, तो लेंथ चार हो गया ना, क्योंकि देखो बी पर एंड होने वाले का लेंथ तीन था और अभी एक और आ गया, तो तीन प्लस एक चार हो गया यहाँ पर, ठीक है। अब जे यहाँ पर आया, जी जो है और डी है, है ना, दोनों का absolute difference less than equal to K नहीं है। जे यहाँ पर आया, एफ है और डी है, absolute difference less than equal to K नहीं है। यहाँ पर आया जे, हाँ ये सी है और ये डी है, दोनों का absolute difference less than equal to K है। तो सी से पूछूँगा कि भाई तुझ पर जो जेथ इंडेक्स पर है, तुझ पर एंड होने वाला सबसे बड़ा LIS का लेंथ क्या है, लॉन्गेस्ट आइडियल सब सीक्वेंस का, बोलेगा दो है, मतलब ए सी है, ठीक है। तो ए सी तो था उसका और अभी एक डी आ जाएगा, तो देखो इसका लेंथ तीन है बट ऑलरेडी इस आई पर एंड होने वाला चार लेंथ का मुझे मिल चुका है, तो मैं इसको इग्नोर मार दूँगा, ठीक है, अब जे यहाँ पर आया, ए और डी के बीच का absolute difference less than equal to K नहीं है, इसको इग्नोर मारो, जे आउट ऑफ बाउंड हो गया। ठीक है, तो इसके बाद फिर आई आगे बढ़ाएंगे तो आई भी आउट ऑफ बाउंड हो चुका होगा। ठीक है, और हमारा बेस्ट आंसर देखो मिल चुका होगा मुझे यहाँ पर, कौन है, ये है चार लेंथ का, तो मैक्सिमम निकाल लेना यहाँ से, ये आपका टी होता था, आपको याद होगा अच्छे से। ठीक है, तो देखा जाए तो बस कंडीशन ही चेंज होता है LIS के वेरिएंट में, मोस्ट ऑफ द टाइम सिर्फ कंडीशन चेंज होता है लॉन्गेस्ट इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस वाला फॉर्मेट में। ठीक है, तो यहाँ पर कंडीशन हमारा सिर्फ ये था। ठीक है, तो देखो time complexity O of N square है। ठीक है, और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगा, ओ ऑफ एन होगा, क्योंकि देखो हमने टी नाम का एक वेक्टर ले रखा है ना, आपको याद होगा बॉटम अप ही वाला कोड है एक्चुअली में, ये आप लेते थे ना टी ऑफ आई लेते थे ना, जिसका मतलब क्या होता था, LIS longest increasing subsequence ending at index I. और यहाँ पर, यहाँ पर LIS की जगह क्या लिखेंगे, longest ideal subsequence ending at I. Same चीज़ है यार, एकदम सेम कोड भी है, बस ये कंडीशन चेंज हो गया। ठीक है, तो जल्दी से इसको सबमिट करके देखते हैं, देखते हैं टेस्ट केस पास हो रहा है कि नहीं। अगर नहीं होगा तो हम इसको ऑप्टिमाइज करेंगे और देखते हैं कैसे ऑप्टिमाइज करेंगे। तो चलो सबसे पहले अप्रोच से, यानी कि अपना जो बॉटम अप अप्रोच है, जो सिंपल LIS वाला कोड है, उसको कॉपी पेस्ट करके सॉल्व कर सकते करते हैं। याद करो LIS में हम लोग क्या करते थे, वेक्टर ऑफ इंट एक टी ले लेते थे, उसका साइज एन रखते थे, और स्टार्टिंग में ऑब्वियस है हर एक इंडेक्स पे एंड होने वाला LIS का वैल्यू वन होता है, है ना। मैं इसमें यहाँ स्टेट भी डिफाइन करके लिख देता हूँ, T I is equal to क्या होगा, longest ideal subsequence ending at index I, यही होता था। Similarly LIS longest increasing subsequence में भी यही होता था। ठीक है, इंट रिजल्ट इज इक्वल तो अभी ऑब्वियस है मैक्सिमम वैल्यू मेरी क्या होगी, वन होगी, है ना, क्योंकि देखो सभी का वैल्यू मैं अभी मैंने वन रखा है। ठीक है, सेम देखो एकदम अभी आप देखोगे ना LIS का मेरा कोड देखोगे लॉन्गेस्ट इंक्रीजिंग सबसीक्वेंस का, एकदम एग्जैक्ट कॉपी पेस्ट है ये। For int I is equal to zero, I is less than N, I plus plus. For int J is equal to I minus one, J greater than equal to zero, J minus minus. ठीक है, अब देखो यहाँ पर मैंने क्या चेक कर, चेक करना है बस हमें कि भाई if absolute value of S of I में जो भी करेक्टर है माइनस एस ऑफ जे में जो भी करेक्टर है, उनके बीच की दूरी जो है ना वो less than equal to K होना चाहिए। मतलब उन दोनों का एब्सोल्यूट डिफरेंस, कैरेक्टर का absolute difference less than equal to K होना चाहिए। ठीक है, तो इस केस में हम क्या करेंगे, टी ऑफ आई में ऑलरेडी जो भी <clears throat> वैल्यू रहा होगा टी ऑफ आई या फिर टी ऑफ जे, जे में एंड होने वाला जो सब सीक्वेंस है, सॉरी लॉन्गेस्ट आइडियल सब सीक्वेंस है, उसमें अभी आईथ करेक्टर ऐड हो जाएगा तो टी जे प्लस वन आएगा। दोनों में जो मैक्सिमम होगा वो टी आई में मैं स्टोर करता रहूँगा। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। और मैं इसी वक्त ये भी स्टोर करता रहूँगा कि भाई मैक्सिमम कौन सा है मेरा, maximum for result comma T of I.
ठीक है, और लास्ट में रिटर्न रिजल्ट कर देना। तो देख रहे हो एग्जैक्टली ये मेरा क्या है, LIS का कोड है। बस LIS में क्या होता था यहाँ पर मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि एस ऑफ जे जो है ना, अगर वो एस ऑफ आई से छोटा हुआ तो वो LIS का कोड बन जाएगा सिंपली। अब इसको सबमिट करोगे तो टाइम लिमिट एक्सीड गारंटीड है ये देगा, क्योंकि एन स्क्वायर जा रहा है और हमारा कंस्ट्रेंट ज़्यादा है। ऑब्वियस है, क्लियर कट है, ये एन स्क्वायर है, ठीक है। तो लेट्स सी, इंडीड येस, देखो आई थिंक हमारे कितना टेस्ट केस पास कर गए होंगे, आई थिंक 75 ऐसा कुछ टेस्ट केस था इसमें। लेट्स सी, यहाँ से पता चलेगा 74 टेस्ट केस पास हो गए। अच्छा, टोटल 85 टेस्ट केस है, 74 पास हो गया, टाइम लिमिट एक्सीड हो चुका है, ठीक है। और होना भी था, कंस्ट्रेंट हाई है और एन स्क्वायर इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी चला गया है, ठीक है। तो देखते हैं इसको फर्दर कैसे ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। बट उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, आपका होमवर्क ये रहेगा कि आप ये जो कोड है ये तो एकदम LIS की तरह है, और ये LIS का कौन सा कोड है, बॉटम अप। आपका होमवर्क रहेगा कि आप कमेंट सेक्शन में इसका रिकर्शन वाला जो कोड था ना LIS का, एग्जैक्ट उससे बना के देखा। देखो TLE तो वहाँ पर भी देगा, रिकर्शन मेमोराइजेशन वाला कोड से भी देगा, ठीक है। बट आप उससे बना के कमेंट सेक्शन में मुझे दिखाओ, ठीक है। अब हम लोग आ जाते हैं इसके ऑप्टिमल सोल्यूशन पर। अब देखो कैसे इसको ऑप्टिमाइज कर सकते हैं हम लोग। आप थोड़ी देर पहले देखो कि प्रॉब्लम क्या था आपके सोल्यूशन में। सबसे पहला प्रॉब्लम तो यही था कि मान के चलते हैं अभी आप आई आपका यहाँ पर है, तो आप हर एक कैरेक्टर को देख रहे थे, जे इस पर भी गए, जे इस पर भी गए, जे इस पर भी गए, जे इस पर भी गए। आप उन कैरेक्टर्स के पास भी चले जा रहे थे जो जिनका अभी से बी से बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, है ना, के से भी ज़्यादा डिफरेंस है, ठीक है। जैसे मान लेते हैं ये जी है, ठीक है, अभी मान लेते हैं आई आप यहाँ पर हो, तो अब से देखो जी माइनस बी का जो लेंथ है वो लेस देन इक्वल टू के नहीं है, है ना, ज़्यादा है उससे। तो आप जी के पास जा ही क्यों रहे हो, आपको नहीं जाना चाहिए था। तो हम लोग यही गलती कर रहे थे कि हम उन उन कैरेक्टर्स के पास भी चले जा रहे थे बेकार में, जो कि मेरा आउट ऑफ रेंज है। क्योंकि देखो अगर बी है, मान लेते हैं अभी करंट कैरेक्टर आपका बी है, ठीक है, तो इसका कौन कौन से कैरेक्टर से एब्सोल्यूट डिफरेंस के आएगा या लेस देन इक्वल टू के आएगा, खुद सोचो। या तो वो सी हो, तो देखो बी माइनस सी क्या होगा, लेस देन इक्वल टू के होगा एब्सोल्यूट डिफरेंस, ठीक है। या तो वो डी हो, है ना, ऑब्वियस सी बात है, या तो वो सी हो या तो वो डी हो, उससे क्या होगा, एब्सोल्यूट डिफरेंस इस बी का क्या आएगा, बी माइनस सी जो है वो लेस देन इक्वल टू के है, और बी माइनस सी जो है वो लेस देन इक्वल टू के है, सॉरी बी माइनस डी, ये दोनों का। या फिर एक और चीज़ ध्यान दो, या तो फिर ए हो सकता है है ना। देखो ए माइनस बी का absolute difference less than equal to K है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। या तो फिर बी भी हो सकता है, क्यों? क्योंकि बी माइनस बी का absolute difference less than equal to K है, ठीक है। तो एक काम कर सकते हो ना आप, इतने कैरेक्टर्स में क्यों जा रहे हो, इन सब कैरेक्टर्स में क्यों जा रहे हो, आप बस इन ए में जाओ, बी में जाओ और सी में जाओ और डी में जाओ। इन लोगों से ही पूछ लो कि भाई तुम लोगों में एंड होने वाला सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट आइडियल सबसीक्वेंस क्या है। मान लेते हैं ए बोलेगा ना कि भाई मुझ पर एंड होने वाला सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट आइडियल सबसीक्वेंस चार था, ये बोलेगा मुझ पर एंड होने वाला सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट आइडियल सबसीक्वेंस तीन था, इस पर पाँच था, इस पर सात था। तो ऑब्वियस सी बात है ये बी क्या बोलेगा, मैं उस बंदे में जुड़ूंगा जिस पर एंड होने वाला सबसे बड़ा आइडियल सबसीक्वेंस सेवन है, सर सबसे बड़ा है जिसका एंड होने वाला सबसे बड़ा आइडियल सबसीक्वेंस। तो मैंने देखा सेवन है, ठीक है, तो मैं उस पर एंड होने वाला सबसे बड़ा आइडियल सबसीक्वेंस में जुड़ जाऊंगा, ये बी उस पर जुड़ेगा ना, ऑब्वियस सी बात है, मैक्स वाले पे जुड़ेगा। बट आपने नोटिस किया, आपने बहुत सारे कैरेक्टर्स हो सकते थे बी के पहले, इस बी के पहले बहुत सारे कैरेक्टर्स हो सकते थे, जी हो सकता था, एफ हो सकता था, है ना, बट आपने उनको देखा ही नहीं, आपने बस इन दोनों, इन चारों को देखा। क्यों? क्योंकि यही चारों हैं जिनका इस बी से एब्सोल्यूट डिफरेंस के बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक आपको फिल्टर करने का मौका मिल गया, ठीक है। अब वो फिल्टरिंग करके आप कैसे कोड करोगे वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, बट आपको ये चीज़ समझना ज़रूरी था कि आप बेकार में उन कैरेक्टर्स को भी देख रहे थे जिनका बी से absolute difference less than equal to K है ही नहीं, राइट। तो अब आगे बढ़ते हैं कि कैसे इसको सॉल्व करेंगे। तो देखो ये मेरा एग्जाम्पल था। अब देखो मैं अब वही दिमाग लगाऊंगा कि मैं जैसे मान लेते हैं ये मेरा आई है, ठीक है, तो अब ऑब्वियस सी बात है मैं किसको पकड़ूंगा, ये ए है ना, मैं उनको पकड़ूंगा जिससे इसका एब्सोल्यूट डिफरेंस, जिससे इसका absolute difference less than equal to K हो। तो देखो बाकी जितने भी कैरेक्टर्स हैं अल्फ़ाबेट में, मैं सबका पहले से ही स्टोर करके रख लूँगा कि उन पर एंड होने वाला आ, सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट आइडियल सबसीक्वेंस क्या है, ठीक है। तो हमारे पास टोटल ट्वेंटी सिक्स लेटर्स होते हैं ना lower case, zero one two three four five and so on till index number twenty five. छब्बीस साइज़ का मैंने यहाँ पर अरे ले लिया। अब देखो ध्यान दो, ज़ीरो मतलब क्या होता था, ए होता था, ये बी होता था, ये सी होता था, ये डी, ये ई, ये एफ, यहाँ जी होता होता था एंड सो ऑन। यहाँ पर क्या होता था, ये जेड को रिप्रेजेंट करता था। और किसी भी कैरेक्टर का आप इंडेक्स कैसे निकालते थे, मतलब क्यों, मतलब ये जो डी है वो थ्री को ही कैसे पॉइंट कर रहा होगा, तो आप दिमाग ऐसे लगाते थे, जो भी कैरेक्टर उसको ए से माइनस कर देते थे, है ना। तो डी माइनस ए कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, ठीक है। उसी से हम इंडेक्स निकाल लेते थे, ये आपको ऑलरेडी पता होगा, ठीक है। अब देखो बड़ा आसान हो गया हमारे लिए काम। मैं आया यहाँ पर आई एथ कैरेक्टर पे, है ना, तो ए का इंडेक्स यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर ज़ीरो होगा ना, तो मैं यहाँ इंडेक्स निकाल लेता हूँ, इंट आई डी एक्स, मतलब करंट इसका इंडेक्स जो है वो क्या होगा, जो भी है मेरा एस ऑफ आई में जो भी कैरेक्टर है, माइनस ए कर देंगे तो क्या इंडेक्स आ गया यहाँ पर, ज़ीरो आ गया, ठीक है, ओके। अब आप एक बात बताओ, इस एक ये जो ए है ना, इससे मुझे कौन से कौन से कैरेक्टर को सिर्फ देखना है जिनसे इस ए का absolute difference less than equal to K हो, ठीक है। तो ए का इंडेक्स देखो यहाँ पर ज़ीरो बैठ रहा है, तो मैं किसके किसके पास जाऊँगा, देखो ज़ीरो है तो ऑब्वियस बात है मैं उस कैरेक्टर को पकड़ूँगा जिससे इस ए की दूरी less than equal to K हो। तो मैं तो मैं बी को भी चुन सकता हूँ, सी को भी चुन सकता हूँ। क्यों? क्योंकि देखो बी का इंडेक्स क्या है, वन माइनस और ए का इंडेक्स ज़ीरो है, तो one minus zero less than equal to K है, ठीक है। और सी का इंडेक्स टू है तो two minus zero less than equal to K है, इनको भी चुन सकता हूँ। क्या मैं सी को चुन सकता हूँ, सॉरी डी को चुन सकता हूँ? नहीं, क्योंकि देखो थ्री है ना ये, इसका इंडेक्स तीन है और डी माइनस ए अगर करोगे तो ऑब्वियस है less than equal to K वो नहीं होगा, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है मैं किसको चुनूँगा, सिर्फ बी और सी को चुनूँगा, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर मैंने कैसे डिसाइड किया, मैंने सबसे पहले तो देख लिया कि इस ए का करंट इंडेक्स, मतलब ए का इंडेक्स क्या होगा, ज़ीरो होगा। तो ए का उन लोगों के साथ ही absolute difference less than equal to K होगा जो उसके के ज़्यादा से ज़्यादा के दूरी पर हो। जैसे ये बी वाला हो गया, ये सी वाला हो गया। सिमिलरली आप एक बात बताओ, मान लेते हैं कोई और करेक्टर को ले लेते हैं, मान लेते हैं इसे डी को ले लो, ठीक है। तो डी के लिए कौन कौन सा वैलिड करेक्टर होगा, डी के लिए वैलिड करेक्टर सी होगा, डी के लिए वैलिड करेक्टर बी होगा, डी के लिए वैलिड करेक्टर ई होगा, डी के लिए वैलिड करेक्टर एफ होगा। क्यों? क्योंकि देखो इन दोनों का absolute difference less than equal to K है, इन दोनों का absolute difference less than equal to K है, इन दोनों का absolute difference less than equal to K है, इन दोनों का absolute difference less than equal to K है, ठीक है। मतलब डी से दो दूरी पर जो जो जैसे ये डी है ना, इसके के का वैल्यू दो दे रखा है ना, तो लेफ्ट साइड में दो दूरी पर जो जो कैरेक्टर्स होंगे वो, और राइट साइड में दो दूरी पर जो जो कैरेक्टर्स होंगे वो, है ना। तो देखो सी बी ई और एफ, ठीक है, ये सारे मेरे पॉसिबल कैंडिडेट होंगे, मुझे इनसे ही मतलब है, है ना। ये चीज़ समझ में आ गया। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैंने क्या किया, रेंज निकाल लिया था ना कि मुझे इन दोनों को, इन चारों कैरेक्टर को देखना है। तो अब वैसे मैं इन, इनको देखूंगा, इनको देखूंगा, इनको देखूंगा, इनको और इनको देखूंगा, बाकी देखो बाकी लोगों को मैंने देखा ही नहीं, राइट। तो यहाँ पर हमने देखो फिल्टरिंग कर दी, जो मैंने आपको पहले बताया था अभी कि किस तरह हम फिल्टर कर रहे हैं, बस उन्हीं कैरेक्टर को देख रहे हैं जिनका एब्सोल्यूट डिफरेंस मेरे करंट कैरेक्टर से less than equal to K बन रहा है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखते हैं इस लॉजिक को लगाकर हम कैसे सॉल्व करते हैं इसको। अब आते हैं अपने सबसे पहले इंडेक्स पर, आई है ना, तो आई डी एक्स मेरा क्या आ गया, देखो तो ज़ीरो आ गया। तो इसका लेफ्ट मोस्ट रेंज क्या होगा, जो भी आई डी एक्स है उसमें माइनस के कर दो, और इसका राइट मोस्ट रेंज क्या होगा, जो भी आई डी एक्स है उसमें प्लस के कर दो, ठीक है। तो आई डी एक्स माइनस के क्या हो जाएगा, ले-, लेफ्ट साइड में दो एलिमेंट को कवर कर लेंगे, और आई डी एक्स प्लस के क्या होगा, लेफ्ट राइट साइड में दो एलिमेंट को कवर कर लेंगे, के का वैल्यू क्योंकि दो दे रखा है। बट हाँ, अभी जस्ट आपको दिख गया होगा कि ये नेगेटिव भी जा सकता है क्योंकि माइनस के कर रहे हैं, तो आउट ऑफ बाउंड नहीं होना चाहिए ना। तो इसको ऐसे लिख सकते हो आप कि अगर आई डी एक्स माइनस के है, अगर वो आउट ऑफ बाउंड हो जाता है, नेगेटिव हो जाता है, तो मैक्स ऑफ जीरो कर देना आई डी एक्स माइनस के। तो इससे क्या होगा कि अगर नेगेटिव भी जाएगा ना तो जीरो की तरफ पॉइंट हो जाएगा फिर वो, ठीक है। Similarly I D X plus K जो आप करोगे वो आउट ऑफ बाउंड इसके बाहर भी जा सकता है, अगर के की वैल्यू मान लेते हैं बहुत बड़ी है, ठीक है। तो यहाँ पर मिनिमम कर देना, minimum of twenty five comma I D X plus K, ठीक है। ये बस आउट ऑफ बाउंड से बचने के लिए है, ओके। तो देखते हैं कि इस, इस आईथ इंडेक्स के केस में क्या होता है। इसका इंडेक्स तो ज़ीरो है, ठीक है। तो इसके लिए वैलिड कैरेक्टर कौन-कौन से होंगे, ज़ीरो लेफ्ट क्या आएगा, ज़ीरो ही आएगा, राइट क्या आएगा देखते हैं, आई डी एक्स मेरा ज़ीरो था ना, ज़ीरो प्लस टू, टू आएगा। हाँ तो सही बात है, देखो ज़ीरो से लेकर टू तक की सारे कैरेक्टर्स वैलिड होंगे इसके लिए, ये, ये और ये, है ना, यहाँ तक क्लियर है। बट अभी देखो सभी का आंसर अभी ज़ीरो है स्टार्टिंग में, है ना, सभी का आंसर ज़ीरो अभी, क्योंकि अभी तक तो मैंने कुछ निकाला ही नहीं है। तो मैं क्या करूँगा, लेफ्ट से राइट तक जाऊँगा, बस इन कैरेक्टर्स को देखूंगा, ज़ीरो वन और टू को, यही सब मेरे रेंज में थे, ठीक है। मैंने, मुझे इन सबको देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, ठीक है। मैंने बस इन, इन लोगों को देखा, तो इनका मैक्सिमम वैल्यू देखो तो कितना ज़ीरो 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 है। याद करो यहाँ पर मैक्सिमम वैल्यू निकालते थे, ठीक है, चार था, तीन था, पाँच था, सात था, और उसमें से मैक्सिमम को चुन लेते थे। तो यहाँ पर तो मैक्सिमम सारे के सारे ज़ीरो हैं, ठीक है, ऑब्वियस बात है ज़ीरो ही होंगे। अब जो मैक्सिमम मिला उसमें मैं इस ए को जोड़ दूंगा कि जो भी आइडियल मैक्सिमम सब, सब सीक्वेंस मिला है मैं उनमें अब ऐड हो जाऊंगा, ठीक है। तो ए एक, एक कैरेक्टर ऐड होगा और जो भी मैक्सिमम वैल्यू था लॉन्गेस्ट मैं उसको वेरिएबल में डाल दूंगा। इस लेफ्ट से राइट में मैक्सिमम वैल्यू क्या मिला मुझे, ज़ीरो मिला, जो लॉन्गेस्ट आइडियल सब सीक्वेंस का लेंथ था वो ज़ीरो है। और अभी ए ऐड हो जाएगा एक और कैरेक्टर, तो क्या आ जाएगा आंसर मेरा, ज़ीरो प्लस वन आ जाएगा, दैट इज़ वन. यानी कि इस ए पर एंड होने वाला लॉन्गेस्ट आइडियल सब सीक्वेंस का लेंथ अभी क्या हो चुका है, वन हो चुका है। और सही बात है वन ही होगा अभी भी, अभी तो वन ही होगा, पहला ही कैरेक्टर था। अब देखो आई यहाँ पर, अब धीरे धीरे आगे बढ़ूंगा तो आपको और चीज़ें क्लियर होंगी। अब देखो ध्यान दो, मेरा करंट कैरेक्टर सी है तो उसका इंडेक्स क्या होगा, सी माइनस ए क्या हो जाएगा, सी माइनस ए हो जाएगा आपका टू हो जाएगा, ठीक है। तो सी का इंडेक्स टू आ गया, ओके ठीक है, सी का इंडेक्स टू आ गया। अभी अभी यानी कि इसको पॉइंट कर रहा हूँ। अब बिना देखे ऐसे भी बताओ कि सी जो है इसका, इसके लिए कौन कौन सा कैरेक्टर आप लोगे जो इसका एब्सोल्यूट डिफरेंस जिससे सी का कि लेस देन इक्वल टू के आए। तो खुद आप सोचो, ए हो सकता है, बी हो सकता है, सी का डी हो सकता है और ई हो सकता है। इन चारों से ही ये एब्सोल्यूट डिफरेंस इसका दो बनेगा, है ना। तो देखो यहाँ पर आप, यहाँ पर आपने निकाल भी लिया होगा, max of zero comma I D X minus K, यानी कि two minus two that is zero.
और I D x plus के, यानी कि two plus two that is, इस बार क्या आया, राइट पॉइंटर फोर आया। इसका मतलब क्या हुआ कि आप ज़ीरो से लेकर फोर तक के सारे आ, को कंसिडर कर सकते हो, ठीक है। ओके, तो देखते हैं भाई ज़ीरो पे कौन है, वन है यहाँ पर। इसका मतलब पता है क्या हुआ कि ए जो है ना, ए इस पर ख़त्म होने वाला अब तक का सबसे लॉन्गेस्ट आइडियल सब सीक्वेंस का लेंथ वन था और वो खुद ए था, ठीक है। ओके, तो लॉन्गेस्ट में अभी मुझे वन दिख गया। बी पर ख़त्म होने वाला तो ज़ीरो है, सी पर ख़त्म होने वाला ज़ीरो है, डी पर ख़त्म होने वाला ज़ीरो, और कहाँ तक था, इंडेक्स नंबर फोर तक था ना, इस पर भी ख़त्म होने वाला ज़ीरो है। तो मुझे लॉन्गेस्ट इन सब में से वन ही दिखा, तो वन ले लिया मैंने ए, और उस पर अभी मैं क्या बोल रहा हूँ, ये आईथ कैरेक्टर ऐड हो सकता है उसमें, क्योंकि वो ए और सी का absolute difference less than equal to K है, तो क्या बन जाएगा मेरा, ए सी बन जाएगा। ये वैलिड है मेरा आइडियल सब सीक्वेंस, इसका लेंथ दो है, तो जो भी लॉन्गेस्ट था उसमें प्लस वन मैंने ऐड कर दिया, ठीक है। अब मैं ये बोल सकता हूँ ना कि भाई सी पर एंड होने वाला सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट आइडियल सब सीक्वेंस टू है। <clears throat> यहाँ तक क्लियर हो गया, सही बात है, वो क्या था, ए सी था, ठीक है। अभी आई यहाँ पर आया, ठीक है। अब फिर से वही करेंगे कि भाई आई पर, सॉरी इस ये एफ है ना, तो एफ का इंडेक्स क्या होगा, एफ का इंडेक्स फाइव होगा, ठीक है। पाँच माइनस दो तीन हो जाएगा, left side range, right side range सात हो जाएगा ना, ठीक है। यहाँ पे लिख देता हूँ सेवन एच हो जाएगा, ठीक है। अब फिर वही करेंगे, यानी कि तीन से लेकर मतलब एफ है ना, एफ ये है ना, एफ ये है, देखो इसका लेफ्ट मोस्ट में यहाँ तक और राइट मोस्ट में यहाँ तक, यही लोग कैरेक्टर हैं जो इनके दो रेंज के अंदर में आते हैं, एब्सोल्यूट डिफरेंस, ठीक है। तो इनमें देखो सारे वैल्यू ज़ीरो ही है, है ना, सारे वैल्यू ज़ीरो, तो मैक्सिमम वैल्यू क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। उसमें प्लस प्लस वन क्यों ऐड करेंगे, क्योंकि अभी ये एफ आ रहा है एक कैरेक्टर, ठीक है। यानी कि एफ पर ख़त्म होने वाला सबसे बड़ा आइडियल सब सीक्वेंस का लेंथ अभी वन ही है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर देखो वन अपडेट कर देता हूँ इधर, एफ के लिए मैंने आंसर वन अपडेट कर दिया, यहाँ तक क्लियर है, ओके। अब देखते हैं फर्दर कौन सा कैरेक्टर आ रहा है मेरे पास, आई, अब आई ये आ गया, जी आ गया ना, तो जी का इंडेक्स क्या आएगा, जी का इंडेक्स आएगा सिक्स, ठीक है। तो जी का राइट साइड में कहाँ तक जाएगा, six plus two that is eight, six minus sorry six minus two that is four, six plus two that is eight, है ना। यानी कि यहाँ से लेकर एट्थ इंडेक्स तक मैक्सिमम वैल्यू देखो वन दिख गया मुझे, तो मैक्सिमम वैल्यू मैंने वन निकाल लिया और वो है एफ, ठीक है। मतलब एफ पर एंड होने वाला जो आइडियल सब सीक्वेंस था ना, उस पर ये जी ऐड हो सकता है, क्योंकि एफ और जी के बीच का absolute difference less than equal to K है, ठीक है। तो स्ट्रिंग क्या बन जाएगा, मैं लिख भी देता हूँ, एफ जी बन जाएगा, उसका लेंथ दो है, है ना। तो इस रेंज में मैक्सिमम वैल्यू क्या था, वन था, उसमें मैंने एक और जोड़ दिया, वन था और उसमें मैंने एक और जोड़ दिया, प्लस वन। प्लस वन क्यों जोड़ा? क्योंकि अभी आयत करेक्टर आया ना, जी आ गया अभी, तो टू हो गया। तो अब मुझे, मैं बोल सकता हूँ कि जी पर एंड होने वाला सबसे बड़ा आइडियल सबसीक्वेंस का लेंथ दो है, ठीक है, दो आया था। ओके बढ़िया, इसका भी आंसर निकाल लिया हमने। अब आई यहाँ पर आएगा आपका, ठीक है। तो अब अब देखो ध्यान देना, ये बी है, ठीक है, तो बी का इंडेक्स होता है वन, यहाँ वन लिख दिया मैंने, और उसका लेफ्ट मोस्ट रेंज क्या होगा, one minus two that is minus one हो जाएगा ना, तो इसका ज़ीरो कर देते हैं, तभी तो max of zero comma I D X minus K किया था। और यहाँ पर देखो वन प्लस टू थ्री हो जाएगा ना, के की वैल्यू थ्री है, I D x अभी वन है, तो तीन हो गया, यानी कि ज़ीरो से लेकर तीन तक का रेंज का मुझे एलिमेंट्स को देखना है बस, क्योंकि वही लोग जो है जो इस बी से दो रेंज पर है, दो डिफरेंस पर है, ठीक है। अब देखो ध्यान देना, तो ज़ीरो पर मैं गया, देखा इसका वैल्यू वन है, इसका वैल्यू ज़ीरो है, इसका वैल्यू टू है, इसका वैल्यू थ्री है, तो मैक्सिमम वैल्यू टू मिला मुझे इस रेंज में, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है कि सी पर एंड होने वाला सबसे बड़ा आइडियल सबसीक्वेंस का लेंथ दो था, सही बात है, देखो वो ए सी था, है ना, ये वाला यहाँ मैंने लिखा भी है ए सी। अब बस मैं बोल रहा हूँ उसमें मैं इस बी को भी जोड़ सकता हूँ, क्योंकि बी उनसे, बी जो है ना इस सी से एब्सोल्यूट वैल्यू उसका लेस देन इक्वल टू क्या है, टू है, के है, तो यहाँ पर बी भी ऐड हो जाएगा, ए सी ऑलरेडी था यहाँ पर, यहाँ बी बी ऐड हो जाएगा। लेंथ क्या हो जाएगा, सी पर एंड वाला मैक्सिमम वैल्यू मैंने टू निकाल लिया था, उसमें मतलब प्लस प्लस वन कर देना, प्लस वन क्यों, क्योंकि ये बी कैरेक्टर अभी ऐड हुआ है, तो इसका लेंथ कितना हो गया तीन। तो मैं यहाँ पर अपडेट कर देता हूँ कि बी पर एंड होने वाला सबसे बड़ा लेंथ अभी मुझे मिल गया तीन, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, इसका भी आंसर निकल गया। अब मैं आई यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब मैं ये डी है ना, तो डी का इंडेक्स क्या होता है, डी का इंडेक्स हो जाएगा डी माइनस ए करोगे तो थ्री आ जाएगा, ठीक है। अब लेफ्ट निकालते हैं, थ्री माइनस के क्या हो जाएगा, वन आ जाएगा, थ्री थ्री प्लस के क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, यानी कि वन से लेकर पाँच तक का रेंज वाला जो जो कैरेक्टर है ना वही वैलिड होगा, ठीक है, डी के लिए। तो अभी इस रेंज में मैक्सिमम वैल्यू क्या है देखो तो थ्री है मैक्सिमम वैल्यू, तो मैंने लॉन्गेस्ट निकाल लिया थ्री, और ये थ्री याद है किसके लिए था, थ्री था इस बी के लिए था कि भाई इस बी पर एंड होने वाला L I S longest ideal subsequence का लेंथ ए सी बी था, ठीक है, जिसका लेंथ तीन था, उसमें बस अभी डी एक और ऐड हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा, ए सी बी तो था ही ये वाला, उसमें डी ऐड हो गया, लेंथ देखो चार है, तो लॉन्गेस्ट तीन था, उसमें डी अभी ऐड हुआ तो प्लस वन हो गया, दैट इज़ चार। तो डी के लिए मैंने आंसर यहाँ पर लिख देता हूँ, डी के लिए आंसर मिल गया चार, ठीक है। अब आई आउट ऑफ बाउंड हो गया है ना, आई आउट ऑफ बाउंड हो गया, हमारा आंसर देखो क्या होगा, इन सब में से पूरा मैक्स वैल्यू जो भी है चार है ना, यही तो मेरा आंसर था। देख रहे हो कितना सिंपल हो गया, हमने बस उन उन कैरेक्टर्स के को चेक किया, पूरे कैरेक्टर को पीछे जा जाके चेक नहीं कर रहे हैं बार बार, जैसे LIS वाले कोड में कर रहे थे। हम इस बार क्या कर रहे हैं, LIS की तरह ही काम कर रहे हैं, बट हम बस उन कैरेक्टर को देख रहे हैं डायरेक्टली जिनका, जो हमारे के के रेंज में आ रहे हैं, है ना, जिनका हमारे करंट कैरेक्टर से absolute difference less than equal to K आ रहा है।
ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। तो इसका ये स्टोरी तो आपको समझ में आ गई होगी कि आपको करना क्या है। आप चाहे तो वीडियो पॉज करके खुद से कोड भी कर सकते हो, बट मैं आपको code exactly line by line वैसे ही बताऊंगा जैसे मैंने यहाँ एक्सप्लेन किया है। ठीक है, तो चलो इसका कोड करते हैं और वहीं पर टाइम और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी देख लेंगे इसका। अब देखो हम आ जाते हैं अपने ऑप्टिमल अप्रोच के कोड में। तो मैंने आपको बताया था ना कि मैं ऑलरेडी, मैंने सॉरी मैं सिर्फ उन कैरेक्टर को कंसिडर करूंगा जो मेरे करंट कैरेक्टर से absolute difference less than equal to K बनाए। ठीक है, तो मैंने ऑलरेडी एक वेक्टर ऑफ इंट ले लिया था जिसका छब्बीस साइज था। ठीक है, छब्बीस साइज था और उसमें सबका आंसर भी जीरो डाल दिया था। ठीक है, int result is equal to zero for int I is equal to zero, I is less than N, I plus plus, सारे कैरेक्टर के पास जाएंगे। ठीक है, तो मेरा करंट कैरेक्टर क्या है, एस ऑफ आई है ना, तो इसका इंडेक्स निकाल लेता हूँ। ये मेरा करंट कैरेक्टर का इंडेक्स हो गया। तो इसका लेफ्ट रेंज क्या होगा, करंट माइनस के होगा, और इसका राइट रेंज क्या होगा, करंट प्लस के होगा। बट करंट माइनस के और current plus के इंडेक्स आउट ऑफ बाउंड जा सकता है, तो इस केस में मैक्सिमम ऑफ जीरो कर दो करंट माइनस के, और इस केस में कर दो मिनिमम ऑफ पच्चीस जा सकता है ना maximum, twenty five current plus के, क्योंकि छब्बीस साइज का यहाँ पर है ना, देखो तो, तो मैक्सिमम इंडेक्स पच्चीस जाएगा, तो यहाँ पर मिनिमम ऑफ ट्वेंटी फाइव कर दिया मैंने। यहाँ तक क्लियर है? ओके, अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लॉन्गेस्ट निकाल लूँगा। Longest is equal to zero for int I, sorry कुछ और ले लेते हैं, J is equal to left ले लेते हैं, J is less than equal to right, J plus plus. तो अब नोटिस कर रहे हो, इस बार हम क्या कर रहे हैं, J is equal to I minus one से लेकर जीरो तक नहीं जा रहे हैं, इस बार सिर्फ जे लेफ्ट से लेकर राइट तक जा रहे हैं और उन उन कैरेक्टर्स को ही सिर्फ देखेंगे। ठीक है, तो longest will be equal to maximum of longest comma sorry result sorry L O N longest और क्या था, अच्छा टी ऑफ जे है ना। ठीक है, मैक्सिमम मैंने वैल्यू निकाल लिया उस रेंज में से, और अब मुझे क्या करना है, टी ऑफ करंट जो कैरेक्टर है, है ना, उसका मुझे आंसर निकालना है। टी ऑफ करंट कॉमा जो भी लॉन्गेस्ट निकला है प्लस वन कर दिया उसमें। और प्लस वन क्यों कर रहे हैं वो मैंने आपको बताया भी था, लॉन्गेस्ट निकाल लिया और उसमें प्लस वन क्यों किया, क्योंकि करंट कैरेक्टर मैंने ऐड किया उसमें। ठीक है, और रिजल्ट भी अपडेट करते रहेंगे, result is equal to maximum of result comma T of current. ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, रिटर्न रिजल्ट। ठीक है, अब देखो यहाँ पर एक फायदा क्या हो गया, space complexity O of twenty six हो गया विच इज कांस्टेंट, और टाइम कॉम्प्लेक्सिटी अगर आप ध्यान दो यहाँ पर ओ ऑफ एन है। ठीक है, लेकिन ये वाला पार्ट को देखो लेफ्ट से राइट, भाई मैक्सिमम इसका वैल्यू कितना जाएगा, लेफ्ट से राइट मैक्सिमम वैल्यू पच्चीस जाएगा, सॉरी छब्बीस जाएगा, क्यों मतलब छब्बीस मतलब सारे के सारे अल्फ़ाबेट्स को देखना पड़ेगा। ठीक है, ये देखो लेफ्ट जीरो जाएगा और राइट मैक्सिमम पच्चीस जाएगा। ठीक है, मतलब मैं लिख देता हूँ left is equal to zero in worst case, and right will be equal to पच्चीस इन वर्स्ट केस। तो ये तो हमेशा कांस्टेंट रहेगा, या तो ज़ीरो या तो पच्चीस मिनिमम और मैक्सिमम, उन्हीं के बीच में होगा ये, ठीक है। तो देखा है तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमारा ओ ऑफ एन हो गया इफेक्टिवली, क्योंकि देखो हर एक कैरेक्टर को एक बार विजिट करो तो ओ ऑफ एन तो यहाँ लगेगा ही लगेगा, बट ये वाला तो कांस्टेंट है क्योंकि जीरो से पच्चीस के बीच में इसकी, इस रेंज की वैल्यू होगी, ठीक है। तो टाइम मेरा ओ ऑफ एन हो चुका है, बहुत बढ़िया, और स्पेस मेरा कांस्टेंट हो गया, ठीक है। तो एनीवेज ये काफ़ी बेटर सोल्यूशन है, ठीक है। बट आपका होमवर्क याद रखना, आपको रिकर्शन मेमोराइजेशन LIS वाला कोड यूज़ करके एग्जैक्टली इसको बना के मुझे कमेंट सेक्शन में दिखाना है, ठीक है। तो I hope I was able to help. कोई भी डाउट होता है raise in the comment section, I try to help you out. See you in the next video. Thank you.